आज के इसमें को R R B group D के क्वेश्चंस को सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। दो सितंबर को जो क्वेश्चन पूछे गए थे शिफ्ट वन शिफ्ट टू में, उन क्वेश्चनों को आपको सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। आप लोगों के माध्यम से मुझे कुछ क्वेश्चंस मिले थे, उन्हीं क्वेश्चनों को आपको इसमें सॉल्व कराऊंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला देखा जाए, इसमें क्या दिया गया। देखिए क्वेश्चन नंबर पहले में इस तरह से दिया गया है और इसका मान आपसे पूछे गए, यानी इन दोनों अंकों के ऊपर बार है और इसमें भी दोनों अंकों के ऊपर बार है। तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि बार वाले जो क्वेश्चन होते हैं, एक मेरी एक स्पेशल वीडियो बनी बार वाले टॉपिक पर, ठीक है। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर आप Number System topic में आप बार वाले टॉपिक आप कंप्लीट पढ़ सकते हैं, ठीक है। देखिए ऐसे क्वेश्चन जब भी मिलते हैं हम लोग करते क्या, जैसे इस संख्या के ऊपर बार नहीं है और इन दोनों के ऊपर बार है, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखा जाए। सबसे पहले आप पूरी संख्या लिख लीजिए, सात सौ चौरासी आप लिख लीजिए। अब जिस संख्या के ऊपर बार नहीं है इसको क्या करिए, आप घटा दीजिए। इसको क्या करना है आपको माइनस कर लेना है, बटा क्या करना है आपको, जितनी संख्या के ऊपर बार रहेगा उतना ही नीचे क्या करना है आपको नौ लिखना होगा, और जितने अंक के ऊपर बार नहीं रहेगा उतना ही जीरो आपको नीचे लिखना होगा। तो सेम इसी की तरह इसको भी आपको लिखना होगा। तो सबसे पहले पूरी संख्या लिख लेंगे तो एट सेवन सिक्स हो जाएगा। अब जिसके ऊपर बार नहीं है उसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, और पूरे का बटा कितना हो जाएगा, नाइन नाइन और ये जीरो हो जाएगा। इतना क्लियर है। अब देखिए करने के इसको यहां से घटा दीजिए, जब इसको यहां से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन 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 मिलेगा, सात सौ सत्तर मिलेगा। और इसको यहां से घटाएंगे तो कितना मिलेगा, और इसको घटाएंगे तो आठ सौ अड़सठ आपको मिलेगा। क्लियर है, आठ सौ अड़सठ आपको मिलेगा। अगर ध्यान से देखिए तो दोनों के हर क्या समान है। अगर दोनों के हर समान है और इनके बीच में प्लस का साइन है तो अंश आपस में डायरेक्ट जुड़ जाएंगे। तो हम लोग डायरेक्ट जोड़ लेते हैं, इन दोनों को करते क्या जोड़ लेते हैं। जब इसको दोनों को जोड़ेंगे तो सोलह सौ पैंतालीस मिलेगा। कितना मिलेगा, सोलह सौ पैंतालीस आपको मिलेगा। और नीचे तो आपका यही रहेगा, हर समान है तो ये यही रहेगा नाइन नाइन जीरो। अब देखिए इसके क्या करना आपको काट कर छोटा करना, इससे आप काट लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि ऑप्शन तो मेरे पास है नहीं कि ऑप्शन किस फॉर्मेट में दिया गया था, ठीक है। तो इसको आप काट के छोटा कर लीजिएगा और इसको आप कुछ नहीं करना है, ठीक है। अगर ऑप्शन मेरे पास रहता तो मैं इसको सॉल्व करा देता, ठीक है, लेकिन इसको आप काट के इसे छोटा कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्या क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, बाईस चालीस के कुल सम गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कीजिए। यानी इस प्रश्न में आपसे ये पूछा गया कि बाईस सौ चौवालीस में कुल कितनी सम संख्याओं से डिवाइड किया जा सकता है, इसमें आपसे ये पूछा गया। तो पता करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आप इसको करिए कि फैक्टर के इसका फैक्टर कर लीजिए, इस तरह से गुणनखंड आप कर लीजिए।
इस तरह से आप कर लीजिए। अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो मैं आपको दूसरा तरीका बता रहा हूँ। इसको आप ऐसे लिख सकते हैं क्या, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं क्या, दो सौ चौबीस गुणे दस कर सकते हैं, दो सौ चौबीस गुणे दस कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं है। और दस को आप कैसे लिख सकते हैं, दो गुणे पांच आप लिख सकते हैं। क्लियर है इतना। और इसको आप कैसे लिख सकते हैं, अगर देखिए मैं इसे सात से डिवाइड करूँ, सात कम सात तरीके के सात नहीं सात से हो गया, तो सात तरीके इक्कीस हो गया, और ये कितना हो जाएगा सात तरीके इक्कीस, सात दूना चौदह, और बत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो की पावर कितना कर दिए पांच। क्लियर है। अब देखिए ये देखिए दो की पावर यहाँ पे एक है, दो की पावर पांच, तो ये दोनों जुड़ जाएंगे। यानी जब आप इसका गुणनखंड करेंगे तो इस तरह से करेंगे तो दो की पावर कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, फाइव इंटू कितना हो जाएगा ये सेवन, इस रूप में ये ब्रेक हो जाएगा। क्लियर है इतना। अब हमसे पूछा कि गुणनखंडों की संख्या, सबसे पहले आपको इस रूप में ब्रेक करना है। अब पूछा है कुल गुणनखंडों की यानी सम गुणनखंडों की संख्या, सम गुणनखंडों की संख्या। तो इसके लिए आपको करना है क्या, ये टॉपिक भी मैंने आपको Number System में पढ़ा रखा है, वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से इस इस, इस टॉपिक को आप पूरा कंप्लीट पढ़ सकते हैं। कैसे गुणनखंडों की संख्या निकालते हैं, सम गुणनखंडों की संख्या, विषम गुणनखंडों की संख्या, कुल गुणनखंडों की संख्या, या सम गुणनखंडों का योगफल, विषम गुणनखंडों का योगफल कैसे निकालते हैं, सब कुछ मैंने आपको वहां पे बता रखा है। देखिए सम गुणनखंडों की अगर ये संख्या पूछा है तो ये जो सम आपको दिख रहा है, देखिए ये जो दो दिख रहा है ये सम है और ये बाकी विषम है। ये जो सम दिख रहा है इसकी पावर को करना है कि आपको कांस्टेंट मान लेंगे, यानी कितना जो भी है छह आप लिख लेंगे। इसकी पावर को कांस्टेंट मान के आप यहाँ पे लिख लेंगे। लेकिन जो विषम वाले हैं इनकी पावर से करना है कि आपको एक एक पावर अधिक लेकर के इसमें क्या करना है, आपको मल्टीपल करना है। जो विषम वाली पावर है इनसे क्या करिए, आप एक एक पावर अधिक लेकर इन सभी का आपस में मल्टीपल करिए। छह दूना बारह हो गया, बारह दूना कितना हो गया चौबीस, कितना हो जाएगा चौबीस। यानी बाईस बाईस चालीस में कुल कितनी सम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, चौबीस सम संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। ये इसका आंसर आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, यदि किसी संख्या से एक सौ अट्ठावन दो सौ पचासी को विभाजित किया जाता है तो शेषफल चार पांच बचते हैं, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। यानी करना कि आपको एच सी एफ आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले करना है कि आपको या तो आप डायरेक्ट ऑप्शन से भाग दे के चेक कर सकते हैं, जैसे अगर मैं इसमें भाग दूं, ठीक है, किस ऑप्शन से अगर मैं इसमें भाग दूं तो चार रिमाइंडर बचना चाहिए और इसमें भाग दूं तो पांच रिमाइंडर बचना चाहिए। ऐसे आप ऑप्शन से भी भाग देकर पता कर सकते हैं। या दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है इसका, कितना है, वन फाइव एट है और ये कितना है टू एट फाइव। जो रिमाइंडर है कितना कितना बच रहा है, रिमाइंडर कितना कितना बच रहा है फोर और ये कितना फाइव है, ये यही तो रिमाइंडर बच रहा ना। तो इसके लिए आपको करना है कि इसको यहाँ से घटा लीजिए और इसको यहाँ से घटाइए। जब इसको यहाँ से, ये आपका रिमाइंडर वाला, ठीक है, ये आपका रिमाइंडर है, जब इसको घटाएंगे तो कितना मिलेगा वन फाइव फोर मिलेगा और इसको जब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी हो जाएगा। इतना क्लियर है। अब इसके बाद करिए कि आप इन दोनों का देखिए एच सी एफ, इन दोनों का क्या करना है आपको एच सी एफ आपको निकालना है। तो वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो इन दोनों को डिवाइड करेगी, वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो इन दोनों को डिवाइड करेगी। देखिए अट्ठारह से तो कटेगा नहीं, ठीक है, अट्ठारह से ये पूरा नहीं कटेगा, अगर अट्ठारह से इसको काटेंगे तो पूरा ये नहीं कटेगा। तो करना क्या, देखिए चौदह से देखा जाए तो चौदह से लग रहा है ये भी कट जाएगा, चौदह से ये भी कट जाएगा, चौदह दूना अट्ठाईस हो गया और चौदह कम चौदह, चौदह नहीं, यानी इन दोनों के एच सी एफ कितना आएगा चौदह आ जाएगा। वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो इन दोनों को डिवाइड करेगी, चौदह है। ये इसका आंसर आ गया। यह जो मैं आपको पहला तरीका बताया आप उससे भी कर सकते हैं। अगर आप चौदह से इसमें भाग देंगे तो कितना रिमाइंडर बचेगा, चार आपका बचेगा। भाग देके चेक करिए, चौदह कम चौदह हो गया, एक इधर गया कितना अट्ठारह हो गया, चौदह कम चौदह चार आपका रिमाइंडर बचेगा। अगर चौदह से इसमें भाग देंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, फाइव बचेगा। ये इस तरह से ऑप्शन से भी पता कर सकते हैं, या ये इसका सेकंड तरीका है। चलिए अगला, इसका देखिए कौन सा ऑप्शन मैच करा, बी ऑप्शन इसका मैच करा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्या क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, अड़तालीस सौ रुपये की राशि पर पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से इक्कीस सौ साठ रुपये साधारण ब्याज कितने वर्षों में प्राप्त होगा, इसमें आपसे ये पूछे। ये देखिए क्या दिया आपको, साधारण ब्याज दिया गया है, मूलधन दिया गया, यहाँ से रेट दी गई, टाइम आपसे पूछा गया। तो फार्मूला आपको पता है कि एस आई बराबर क्या होता है, एस आई यानी साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुणे दर गुणे समय और पूरे का बटा कितना होता है, हंड्रेड होता है। या मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि एस आई बराबर कितना होता है, P R T upon hundred, यही तो आपका फार्मूला होता है। अब इसमें रख के हम लोग डायरेक्ट सॉल्व कर देते हैं। एस आई का मान कितना दिया गया, इक्कीस साठ दिया गया और मूलधन कितना ये फोर एट डबल जीरो है और आर का मान कितना पंद्रह है और टी आपसे पूछा गया, पूरे का बटा कितना हो जाएगा सौ। ये देखिए डबल जीरो से डबल जीरो इसका कट गया। अगर मैं देखिए बारह से इसको डिवाइड कर दूं तो ये बारह चौको अड़तालीस हो गया और इसको डिवाइड कर दूंगा बारह एक कम बारह हो गया और नौ इधर के बारह आठ कितना हो जाएगा छियानवे। क्लियर है। देखिए चार से कट रहा है, चार से कट रहा है तो काट दीजिए, चार से इसको काट दीजिए, चार चौको सोलह हो गया, चार चौको सोलह, दो इधर गया, चार पच्चीस बीस और पंद्रह से इसको काटेंगे तो तीन बार में ये कट जाएगा। तो टाइम बराबर कितना मिल गया आपको थ्री ईयर, तीन वर्ष। ये इसका आंसर आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, किसी वस्तु को नौ सौ साठ रुपए में बेचने पर चार परसेंट की हानि होती है। किसी अन्य वस्तु को चार आठ सौ आठ सौ चालीस रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का प्रॉफिट होता है। कुल लाभ या हानि ज्ञात, यानी कितने रुपए का लाभ या हानि हुआ इसमें आपसे ये पूछेंगे। देखिए कोई वस्तु रही होगी उसका मूल्य अपने आप में हंड्रेड परसेंट रहा होगा, जब वो इतने रुपए में बेच रहा है तो चार परसेंट की हानि हो रही है, तो उस वस्तु का क्रय मूल्य पता करने के लिए करना है कि आपको, अब देखिए ये कोई वस्तु का दाम अपने आप में हंड्रेड परसेंट रहा होगा, अगर ये चार परसेंट की हानि पर बेच दे रहा तो इसमें से दाम कितने के ले रहा है, छियानवे परसेंट का दाम ले रहा और रुपए में कितना ले रहा है, इतना। तो करना क्या, मूल्य यानी क्रय मूल्य पता करने के लिए इसमें छियानवे से भाग दे दीजिए, सौ से गुणा कर लेंगे तो आपको क्रय मूल्य पता चल जाएगा, सी पी आपको पता चल जाएगा। क्लियर है? यानी उस जब इसमें छियानवे से भाग देंगे, सौ से गुणा कर देंगे तो हजार रुपये आपको मिलेगा। यानी उस वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो कितना आ गया, हजार रुपये। और ये इसे कितने रुपए में सेलिंग कर रहा है, इसे कितने रुपए में सेलिंग कर रहा है, ये नौ सौ साठ रुपए में बेच रहा है। अब दूसरी वस्तु है, किसी अन्य वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी इसमें क्या शामिल है, बीस परसेंट का लाभ शामिल है और वस्तु का क्या क्रय मूल्य यानी हंड्रेड परसेंट शामिल है। तो कह सकते हैं हंड्रेड प्लस बीस, ये टोटल कितना एक सौ चालीस परसेंट है। इसमें एक सौ चालीस से भाग दे दीजिए और सौ से गुणा कर लीजिए तो वस्तु का क्रय मूल्य आपको पता चल जाएगा। जब इसमें करेंगे क्या, जब इसमें एक सौ कितने सॉरी एक सौ बीस से भाग देंगे और सौ से गुणा कर देंगे तो वस्तु का क्रय मूल्य आपको पता चले कितना आ जाएगा, सात सौ रुपये। वस्तु का क्रय मूल्य आपको पता चल गया। और ये बेच रहा कितने में, आठ सौ चालीस रुपये में बेचा। तो इस तरह से देखा जाए तो इस तरह से देखा जाए तो कितने रुपए का लाभ या हानि हुआ। देखिए दोनों वस्तु को इसने कितने में खरीदा, सत्रह सौ रुपये में खरीदा और कितने रुपए में बेच रहा है ये, और ये सौ हो गया, सौ हो गया तो नौ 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 कितना हो जाएगा, अट्ठारह, कितना हो जाएगा, नौ सौ नौ सौ कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। यानी वस्तु को सौ रुपए में खरीद कर और बेच दे रहा है कितने, अट्ठारह सौ रुपए में। तो इससे क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। कितने रुपए की प्रॉफिट हो रही है, सौ रुपए की प्रॉफिट हो रही है, सौ रुपए की क्या हो रही है, प्रॉफिट हो रही है। ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये इसका क्या आ गया, आंसर आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, ए किसी कार्य को पंद्रह दिन में तथा बी उसी कार्य को बीस दिन में समाप्त करते हैं, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। ये आसान क्वेश्चन आपका पूछा गया बिल्कुल। देखिए इसमें कहा कि ए किसी कार्य को इतने दिन में और बी इसी कार्य को इतने दिन में। देखिए इस क्वेश्चन को मैं आपको डायरेक्ट सॉल्व कराने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे जो हम लोग लिखते हैं वो वो नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट सॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले इन दोनों का एल सी एम आप निकालिए। जब इन दोनों का एल सी एम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा, ठीक है। एल सी एम निकालेंगे तो कितना आएगा, साठ आ जाएगा। एल सी एम निकालने की भी मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक पढ़ा दी है कि वैल्यू को देखकर आप एल सी एम बता सकते हैं कि एल सी एम कितना आ जाएगा। ऐसी ट्रिक मैंने आपको एल सी एम और एच सी एफ चैप्टर में पढ़ा रखा है। देखिए करना कि इन दोनों का एल सी एम इतना क्या, अब इस वाले से भाग देंगे तो पंद्रह चौको साठ, और इससे भाग देंगे तो बीस तीन साठ, यानी जो ए है एक दिन में चार काम कर रहा है और जो बी है एक दिन में तीन काम कर रहा है। तो कहा क्या दोनों मिलकर, अगर मैं दोनों के कार्य मिला दूं तो दोनों मिलकर एक दिन में सात काम करेंगे और करना कितना साठ। ये तो आपका टोटल कार्य है ना, ये आपका टोटल वर्क है। एक दिन में दोनों मिलकर सात काम करें तो इतना कार्य कितने दिन में करेंगे, तो आप इसको डिवाइड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा सात बटे छप्पन और बचा कितना चार, चार में सात से भाग जाएगी नहीं, आप इसको इसी तरह से छोड़ दीजिए। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा आठ सही चार बटे सात आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर एट देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है और उनका लघुत्तम समापवर्तक एक सौ अस्सी है, तो दूसरी संख्या क्या है। देखिए दो संख्या है जिनके बीच का रेशियो दिया गया थ्री रेशियो कितना फोर है और दोनों संख्याओं का एल सी एम कितना दिया गया है, एल सी एम कितना दिया गया वन एट जीरो दिया गया। अगर ये दोनों संख्याओं का एल सी एम है तो रेशियो में जब दोनों का एल सी एम निकालेंगे, दोनों में क्या रेशियो में क्या करिए आप एल सी एम निकालिए, तीन और चार का एल सी एम कितना आ जाएगा बारह, तीन और चार का एल सी एम कितना आएगा बारह। इस एल सी एम से इस एल सी एम को डिवाइड कर दीजिए। जब इसको डिवाइड करेंगे बारह कम बारह छह दर गया बारह पच्चीस साठ, पंद्रह बार में डिवाइड होगा। तो पूछा क्या दूसरी संख्या पूछा है ना, तो करना क्या इसका लगा के इसमें गुणा कर दीजिए तो सेकंड वाली संख्या आपको पता चल जाएगी कितना हो जाएगी साठ। सेकंड संख्या कितनी है सिक्सटी, यानी ये इसका क्या आ गया आंसर आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर नाइन देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, एक किसान पांच दिनों में तीन एकड़ जमीन जोतता है, तो जोतता है वह बारह एकड़ जमीन कितने दिनों में जोत सकता है, इसमें आपसे ये पूछे। देखिए इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, M D H E upon W R के फार्मूले से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये चैप्टर भी मैंने आपको पढ़ा रखा है। देखिए करना क्या है, यहाँ से यहाँ से देखिए डी का मान दिया गया है और ये जो जमीन जोत रहा है इसका क्या एक तरह से कार्य है, यानी डब्ल्यू का मान दिया गया है। तो सबसे पहले डब्ल्यू हमारा दिन हमारा कहाँ रहेगा, ऊपर रहेगा, यानी डे, यानी फाइव हो जाएगा। और ये जो ये इसका क्या जोतना, इसका क्या कार्य, कार्य कहाँ रहेगा, नीचे रहेगा। अब चलते इक्वल टू, तो वह बारह एकड़ जमीन, यानी ये क्या दिया है बारह एकड़, इन सेकंड प्रकार में दिया गया, ठीक है। बारह एकड़ जमीन कितने दिन में जोतेगा, हम लोग मान ले एक्स दिन में जोतेगा, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे बस डायरेक्ट रख दिया, अगर जिनको ये चीजें नहीं समझ में आई है तो आप मेरी कंपाउंड प्रोपोर्शन की वीडियो एक बार जरूर से देख लीजिए, वहां मैंने आपको पूरा डिटेल से बनाया, फिगर द्वारा बना के आपको बताया। अब इसका कैलकुलेशन करिए, अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं चार बार में कटेगा, चार से इधर गुणा कर दूं तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा ये बीस। कितने दिन में समाप्त करेगा ये बीस दिन में समाप्त करेगा, यानी बीस दिन में जोत देगा। तो डी ऑप्शन इसका मैच करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए।
क्वेश्चन नंबर टेन देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है। ये देखिए क्वेश्चन बेहद ही आसान है, इसकी ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आप इसे प्रोसेस से करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन मैं आपको ट्रिक से बता रहा हूँ कि ट्रिक से कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए जब भी आपको ऐसे फॉर्मेट दिखे, साइन कॉस या कॉस साइन दिखे, तो सबसे पहले जो इनके एंगल दिए गए हैं आपको ये चेक करना है क्या इनके एंगल का योग नब्बे मिल रहा है क्या, क्या इनके एंगल का योग नब्बे मिल रहा है क्या। मैं देख रहा हूँ नब्बे मिल जाएगा। अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो इनके एंगल आपको नब्बे मिल जाएगा। क्लियर है। अगर इनके एंगल नब्बे हो रहे हैं तो इसका मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, ये वन हो जाएगा। आपको इस इनको इसको चेक करना है क्या इनके भी एंगल नब्बे हो रहे हैं क्या। अगर आप चेक करेंगे तो कितना मिल जाएगा, ये नाइन्टी डिग्री, तो इसका भी मान कितना होगा, वन होगा। होगा कि नहीं होगा, ठीक है। जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। ऐसे आप इस क्वेश्चन को ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। अगर प्रोसेस से करेंगे तो थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन मैंने आपको ट्रिक्स बता दिया कैसे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एंगल देखना, अगर दोनों का योग नब्बे मिल रहा है तो इस पूरे का मान एक हो जाएगा, मैंने यहाँ पे लिख लिया। यहाँ पे भी आपको चेक करना है कि एंगल क्या नब्बे मिल रहा है क्या। अगर नब्बे मिल रहा है तो इसका मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिख के जोड़ दिया दोनों को, आंसर आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है। कोई बल्लेबाज पंद्रहवीं पारी में अट्ठावन रन बनाता है और इस प्रकार अपने औसत में तीन रन की वृद्धि करता है। पंद्रहवीं पारी के बाद उसका औसत रन क्या होगा, इसमें आपसे ये पूछा गया। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग दो तीन तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में आपको बता रहा हूँ इसमें है क्या। देखिए इससे पहले पंद्रहवीं पारी में इतना रन बना रहा है, तो इससे पहले ये चौदह पारी खेला होगा कि नहीं खेला होगा, चौदह पारी तक खेला होगा। तो चौदह पारी तक हम लोग मान लें इसका औसत रन रेट कुछ रहा होगा, इसका औसत रन रेट कितना मान लें हम लोग, एक्स मान लें। चौदह पारी तक, चौदहवीं पारी तक इसका औसत रन रेट कितना रहा होगा, एक्स रहा होगा। तो चौदह पारियों का रनों का योग पता करने के लिए इसमें गुणा कर लेंगे तो चौदह एक्स मिल जाएगा। क्लियर है। चौदह पारी तक इसने इतना रन बनाया और पंद्रहवीं पारी में कितना रन बना रहा है, इतना रन बना रहा है। तो इसमें क्या करिए, अब जोड़ दीजिए। जब जोड़ेंगे तो चौदह पारी का इतना है और पंद्रहवीं पारी में इतना रन बना रहा है। तो इस प्रकार औसत में कितने की वृद्धि हो गई, तीन की वृद्धि हो गई। अब ये पंद्रह पारियों का ये रन है, पंद्रह पारियों का रन है, तो इसमें पंद्रह से डिवाइड जब करेंगे तो इस प्रकार पहले से क्या हो गया, पहले जो रन रेट था उसमें तीन की वृद्धि हो गई, पहले x था तो अब तीन की वृद्धि हो गई, तो कितना हो जाएगा, x plus कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। इतना क्लियर है। अगर मैं इसका गुणा इधर कर दूं तो कितना हो जाएगा, ये इसका गुणा कर दूं तो यहाँ से चौदह एक्स प्लस अट्ठावन और ये पंद्रह एक्स और ये पंद्रह तिया कितना हो जाएगा, पैंतालीस। इतना क्लियर है।
अगर मैं इसको इधर ट्रांसफर कर दूं तो ये जाके घट जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ x बचेगा। क्या बचेगा, सिर्फ x बचेगा, x बचेगा। और ये इधर आके घट जाएगा। जब ये इधर आके घटेगा तो कितना बचेगा, ये तेरह बचेगा। कितना बचेगा, तेरह बचेगा। यानी चौदह पारी तक उसका औसत रेट तेरह था, लेकिन पंद्रहवीं पंद्रहवीं पारी में जब तीन रन बना, तीन रन की क्या हो गई, औसत रन में तीन की वृद्धि हो गई। तो हमसे पूछा है कि पंद्रहवीं पारी के बाद उसका औसत रन रेट क्या होगा। पंद्रहवीं पारी में जब इसने इतना रन बना दिया तो औसत रनों में तीन की वृद्धि हो गई, तो इसमें तीन आप क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए। जब तीन जोड़ लेंगे तो पंद्रहवीं पारी के बाद औसत रन रेट कितना हो गया, सोलह हो गया। औसत रन रेट कितना हो गया, सोलह हो गया। पंद्रहवीं पारी के बाद औसत रन रेट कितना हो गया, सोलह हो गया। इसका देखिए सी ऑप्शन इसका मैच करा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर बारह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, बारह संतरे बेचने पर एक फल एक फल वाले को चार संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। हानि प्रतिशत कितनी है, इसमें आपसे ये पूछा गया। देखिए इसमें करके छत्तीस संतरे ये बेच रहा है, तो कितने संतरे के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो रही है, चार संतरे के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो रही है। देखिए आपको एक फार्मूला पता होगा कि हानि बराबर होता क्या है, ठीक है। हानि बराबर क्या होता है, हानि बराबर क्रय होता है, क्रय माइनस विक्रय होता है, यही ना। अब देखिए हानि आपको दी गई, हानि दी गई है, हानि कितनी है, चार संतरों के बराबर हानि हो रही है, तो हानि के जगह चार रख लीजिए और यहाँ से हम लोग करके इस फार्मूले से हम लोग इसका मान निकाल रहे, क्रय वाला निकाल रहे, ठीक है। विक्रय मुझे पता है कितने संतरे ये बेच रहा है, छत्तीस संतरे बेच रहा है, तो छत्तीस हो गया। ये आके इधर इधर आके जुड़ जाएगा, तो क्रय ये कितना करे, कितने संतरे इसने क्रय किया होगा, कितने संतरे क्रय किया होगा, चालीस संतरे इसने क्रय किया होगा, ठीक है। अब देखिए मुझे क्या क्या पता चल गया, कितने संतरे क्रय किया मुझे ये पता चल गया, और कितने संतरे ये क्या करा, ये बेच रहा, और कितनी हानि हो रही, चार हानि हो रही है। तो मुझे पता है कि प्रतिशत हानि बराबर, प्रतिशत हानि बराबर हमसे पूछा क्या हानि प्रतिशत में, तो प्रतिशत हानि बराबर क्या होता है, हानि बटे क्रय मूल्य, हानि बटे क्रय मूल्य। कितने संतरे के बराबर हानि हो रही है, यानी चार की हानि हो रही है, कितने संतरे की हानि हो रही है, चार की हानि हो रही है, और क्रय इसने कितना किया था, चालीस, है ना, चालीस क्रय किया था, तो चालीस से डिवाइड कर दीजिए और प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए सौ से डिवाइड कर दीजिए। ये इससे कट गया और ये इससे कट जाएगा, तो कितना बचा, दस परसेंट। उससे कितने परसेंट की हानि हो रही है, दस प्रतिशत की हानि हो रही है, दस परसेंट की हानि हो रही है। सी ऑप्शन इसका मैच करा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। क्वेश्चन नंबर तेरह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, कॉस थीटा प्लस ये आपका सेक थीटा रहेगा, ठीक है, ये आपका क्या रहेगा, सेक theta equal to कितना दिया, पाँच बटे दो है। तो इसका मान आपसे पूछा गया cos square theta plus sec square theta का मान आपसे पूछा गया। देखिए मुझे ये पता है ये किसका उल्टा होता है, ये ये किसका उल्टा होता है, कॉस का उल्टा होता है। अगर मैं इसे कॉस के फॉर्मेट में लिखना चाहूँ तो क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन कॉस लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। जो सेक है इसको आप लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस थीटा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं। अगर इसको आप ऐसे लिख सकते हैं तो एक पल के लिए मैं ऐसा मान लूँ जो कॉस थीटा बराबर कॉस थीटा बराबर मैं क्या मान लूँ, एक्स मान लूँ। कॉस थीटा बराबर मैं क्या मान लूँ, एक्स मान लूँ। तो इसके स्थान पे एक्स आ जाएगा और ये क्या हो जाएगा, वन अपान एक्स हो जाएगा। अगर लिखना चाहें, अगर एक्स मान लिया मैंने तो एक्स प्लस वन अपान कितना हो जाएगा, इसका मान मैंने कितना मान लिया, एक्स मान लिया। क्लियर है। इक्वल टू कितना हो जाएगा ये पाँच बटे दो। इसका मान देखिए मैंने क्या माना, एक्स माना है, तो क्या हो जाएगा यहाँ से एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस इसको भी तो आप लिखेंगे उल्टा हो जाएगा, वन अपान क्या हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। क्लियर है, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो ये क्या दे देगा, वन अपान एक्स स्क्वायर। अब ध्यान से देखेंगे तो आपको अलजेब्रा वाले फॉर्मेट में आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, आपको ये जो क्वेश्चन है अलजेब्रा वाले फॉर्मेट में आपको दिखने लगा। तो इससे भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, या आप इसे भी आप इसे भी चेंज करके सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे क्या कर लिया, अलजेब्रा वाले में कन्वर्ट कर लिया। इतना क्लियर है। अब देखिए अगर इसका मान इतना है तो इसका मान आपसे पूछा गया कितना होगा। तो इसके लिए हम लोग करें क्या, इसके लिए हम लोग करें क्या, इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है, यहाँ पे ये चीज दे करके और स्क्वायर के फॉर्मेट का पूछा है, तो इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है, हम लोग करते कि एन स्क्वायर माइनस क्या करते हैं, टू करते हैं, ये इसका कॉन्सेप्ट होता है। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस बटे कितना हो जाएगा चार, और माइनस टू आपको करना है। अब इसे सॉल्व कर लीजिए, तो जब इसमें करेंगे तो चार दूना आठ हो गया। अगर आप आठ इसमें से घटाएंगे, पच्चीस में से आठ घटाएंगे तो कितना मिलेगा, सत्रह मिलेगा। सत्रह मिलेगा नहीं मिलेगा, और नीचे क्या आपका चार ही रहेगा। ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। डी ऑप्शन देखिए इसका मैच करा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, दो संख्याओं का मस पंद्रह तथा उनका लस कितना दो सौ पच्चीस है, यदि उनमें से एक संख्या इतनी है तो दूसरी संख्या आपसे पूछा गया। ये भी क्वेश्चन देखिए आसान है। इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या इक्वल टू क्या होता है, एल सी एम इंटू H C F होता है। ये तो फॉर्मूला होता है। आपको कुछ भी नहीं करना, इसमें रख के सॉल्व करना है। देखिए एल सी एम और एच सी एफ का मान दिया गया, इसमें इसमें रखेंगे। अब एक संख्या दे दी गई है तो दूसरी संख्या आपसे पूछी गई, इसमें रख के क्या करेंगे आप सॉल्व कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर सोलह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, एक व्यक्ति अपने घर से दफ्तर साइकिल द्वारा आठ किलोमीटर प्रति आवर्स की चाल से जाने में पंद्रह मिनट देरी से पहुंचता है, परंतु वह परंतु क्या करा वह दस किलोमीटर दस किलोमीटर प्रति आवर्स की चाल से जाने पर वह केवल तीन मिनट देरी से पहुंचता है। उसके घर से दफ्तर की दूरी कितनी होगी।
देखिए दोनों में देखिए देरी देरी दिया गया है, ठीक है, दोनों में क्या दिया गया, देरी देरी शब्द दिया गया है। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या कॉन्सेप्ट होता है, आपसे डिस्टेंस पूछा गया कि उसके घर से दफ्तर की दूरी कितनी है। तो हम लोग करते क्या, ऐसे में चालों का गुणनफल करते हैं, जो चालें दी गई है इनका हम लोग करते क्या, गुणनफल करते हैं। चालों का गुणनफल कर लेंगे तो आठ इंटू कितना हो जाएगा ये दस, बटा क्या करते हैं चालों का अंतर करते थे। जब इन दोनों का अंतर करेंगे तो कितना मिलेगा ये दो मिलेगा। चालों का गुणनफल बटे चालों का अंतर करते हैं और इंटू करते क्या समय। अगर दोनों क्या देरी देरी है, अगर देरी देरी दोनों शब्द है तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे, आपस में क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे। अगर जैसे ये देरी रहे और ये पहले रहे, ठीक है, ये देरी रहे और पहले रहे, तब दोनों को हम लोग ऐड कर लेते हैं। लेकिन दोनों देरी देरी है तो हम लोग करेंगे इसको घटा लेंगे। जब घटाएंगे तो कितना मिलेगा ये बारह मिलेगा। ये बारह मिनट है, लेकिन इसे क्या करना आपको घंटे में लिखना होगा। तो घंटे में कन्वर्ट करने के लिए क्या करिए, साठ से डिवाइड कर दिए। ये देखिए जीरो से जीरो कट गया। अगर मैं ये देखिए छह दूना बारह और बारह से बारह कट गया, तो उसके घर से दफ्तर की दूरी कितना है, आठ किलोमीटर है। ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखा जाए, इसमें क्या दिया गया है, ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है जबकि बी बीस दिन में समाप्त कर सकता है। दोनों ने इकट्ठे कार्य करना आरंभ किया, परंतु पांच दिन बाद ए ने कार्य करना बंद कर दिया। शेष कार्य समाप्त करने में बी कितना समय लेगा, इसमें आपसे ये पूछा गया, ठीक है। देखिए हम लोग करते क्या इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप लिख लीजिए इन दोनों का ये इतने और ये इतने दिन में समाप्त करें, ए और बी इतने इतने, इन दोनों का एल सी एम ले लीजिए, तो एल सी एम कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। अब इससे ए वाले से डिवाइड करेंगे तो भाग कितनी बढ़ जाएगी, दो बढ़ जाएगी। अगर बी वाले से डिवाइड करेंगे तो भाग कितनी बढ़ जाएगी, भाग कितनी बढ़ जाएगी, ये एक बढ़ जाएगी। ए वाले से डिवाइड करेंगे तो दो बार जाएगा और बी वाले से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार भाग जाएगी, एक बार जाएगी। यानी ये हमारा ए है और ये हमारा बी है। ए एक दिन में दो काम कर रहा है, बी एक दिन में कितना, एक काम कर रहा है, ठीक है। एक स्टेप मैंने इसमें गायब कर दिया है, ठीक है। ऐसे मैं आपको डायरेक्ट करने की कोशिश करवा रहा हूँ। अब देखिए ये कहा गया दोनों मिलकर क्या करते हैं, पांच दिन काम करते हैं, पांच दिन के बाद ही तो एक कार्य छोड़ा है। अगर दोनों के कार्य मिला दिया जाए तो दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे, तीन काम करेंगे। और कितने दिन तक साथ साथ कर रहे हैं ये लोग, पांच दिन तक। तो पांच दिन में ये लोग कितना काम किए, पांच तीन पंद्रह। तो टोटल काम इससे करिए क्या पंद्रह घटा लेंगे तो कितना बचा काम, शेष आपका ये काम बचा है, शेष वर्क आपका बचा। अब इसके बाद हुआ कि ए ने कार्य छोड़ दिया, अगर ए ने कार्य छोड़ दिया तो कार्य में लगा कौन है, बी, बी लगा है और ये शेष कार्य बी से करवाना है, ठीक है। ये जो शेष कार्य बी से करवाना है, बी एक दिन में कितना काम कर रहा है, एक काम कर रहा है। अगर ये एक दिन में एक काम कर रहा है तो पांच काम करने में कितना दिन लेगा, पांच दिन का समय लेगा। तो आप लिख लीजिए बी द्वारा, अगर शेष कार्य बी द्वारा कराया जाए तो कितने दिन का टाइम लेगा, ये पांच दिन का समय लेगा। ये इसका क्या आ गया, आंसर आ गया। बस अब रहने दे रहे हैं, मुझे आप लोगों के माध्यम से कुछ क्वेश्चंस मिले थे, मैंने उन क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करके दिखा दिया। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।